जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, जब भी कोई ग्रह अपनी राशि परिवर्तित करता है तो उसका प्रभाव वो व्यक्ति के जीवन पर देखने को मिलता है। और दीपावली के बाद यानी 28 अक्टूबर को शुक्र ग्रह अपनी राशि परिवर्तित कर रहे हैं। शुक्र ग्रह जो है वो विशेष रूप से शुभ फलदायी ग्रह के रूप में जाने जाते हैं, जिनका सकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ता है। भोग विलासिता के कारक ग्रह ये माने जाते हैं और इनसे हम भौतिक सुख सुविधाओं को देखते हैं, क्योंकि ये हमारे जीवन में जो भी भौतिक सुख सुविधाएँ होती हैं उनकी वृद्धि करने वाले शुक्र ग्रह ही होते हैं। प्रेम जीवन की वृद्धि करने वाले भी शुक्र ग्रह होते हैं। शुक्र ग्रह हमारे प्रेम जीवन को अच्छा करते हैं, वैवाहिक जीवन को अच्छा करते हैं, सुख समृद्धि देते हैं, लेकिन वहीं अगर इनका नकारात्मक प्रभाव हो तो ये इन सभी चीज़ों में खामियां देने लगते हैं और परेशान करने लगते हैं। 28 अक्टूबर सोमवार सुबह आठ बजकर बारह मिनट पर शुक्रदेव वृश्चिक राशि में प्रवेश करने वाले हैं। अभी तुला राशि में चल रहे हैं, लेकिन 28 से वृश्चिक राशि में ये गोचर करेंगे और 21 नवंबर तक वहीं रहने वाले हैं। तो शुक्र का ये गोचर तुला राशि वाले जातकों के लिए कैसा समय लेकर आया है, 28 अक्टूबर के बाद उनके जीवन में क्या बदलाव देखने को मिलेगा, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस गोचर के दौरान शुक्र आपकी राशि के दूसरे भाव में विराजमान होंगे और दूसरा भाव जो होता है वो होता है धन का भाव। इससे हम अपने आर्थिक जीवन को भी देखते हैं और आर्थिक रूप से यदि देखें तो तुला राशि के लोगों के लिए ये समय अधिक से अधिक धन अर्जित करने के लिए होगा और इसका आप संचय विशेष तौर पर करने में सफल होंगे। ये गोचर आपको पैतृक संपत्ति की प्राप्ति करा सकता है। इस गोचर के दौरान आपको सभी सुख सुविधाओं की प्राप्ति होगी। अगर आप शादीशुदा हैं तो शुक्र के इस गोचर से आपके जीवन में एक नए मेहमान की आने की संभावना है, घर में किलकारियां गूंजने की संभावना है और आपके ये खुशी का आपके लिए समय होगा। इसके साथ ही जो नव विवाहित जोड़े हैं वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी का भरपूर आनंद उठा पाएंगे, क्योंकि ये भोग विलासिता के कारक ग्रह हैं। तो आप अपने जीवन में एक नयापन देखेंगे, बेहद ऊर्जावान रहेंगे और अपनी शादीशुदा शादीशुदा ज़िंदगी को आप जी उठेंगे, जीवन के बेहतरीन पलों का आनंद उठाएंगे। प्रेम जीवन की बात करें तो तुला राशि के लोगों को थोड़ा संभल कर रहने की ज़रूरत हो सकती है। पार्टनर के साथ किसी बात को लेकर तकरार या झड़पा झड़पी हो सकती है। कामकाजी लोगों को इस अवधि के दौरान अपने कार्यक्षेत्र में विशेष तौर पर ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। हालांकि आपके लिए बहुत अच्छा ये समय रहेगा धन प्राप्ति के लिए।
लेकिन ये हो सकता है कि इस समय आपके काम का श्रेय कोई और ले जाए, तो इसलिए अपनी आंख और कान दोनों आप खुले रखें अपने कार्यक्षेत्र पर। सरकारी नौकरी करने वालों की बात करें तो इस समय आपको लागू होने वाली नीतियों से विशेष लाभ की प्राप्ति हो सकती है। कई बड़े बदलाव देखने को इन दिनों आपको मिल सकते हैं। शुक्र ग्रह के सकारात्मक प्रभाव से आपकी भाषा शैली में सुधार होगा, वाणी में मधुरता आएगी, आप दूसरों को अपनी तरफ बड़ी ही जल्दी आकर्षित कर सकते हैं। यदि आप भोजन प्रेमी हैं तो इस गोचर काल के दौरान आप पसंदीदा भोजन का आनंद उठा पाएंगे, कई तरह के पकवानों का आप आनंद उठा पाएंगे। और इस समय अगर आप कुंवारे हैं, कुंवारी हैं तो आपको इस समय शादी का भी योग बन रहा है। आप उपाय कर सकते हैं, आप इस समय जो छोटी बच्चियां होती हैं उनका आशीर्वाद आप लें, उन्हें आप मिश्री दान करें। शुक्रवार के दिन मिश्री का आप उनको दान करें, छोटी कन्याओं को। तो ये शुक्र का गोचर आपके लिए बहुत अधिक उपलब्धियां लेकर आ सकता है, जीवन में रस भरेगा, भौतिक सुखों का आनंद आप ले पाएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।